Hello friends, welcome to Safalta Mantra. Assam की लाइव क्लास में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और आज की क्लास में आपको कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके संविधान टॉपिक से रिलेटेड हैं, उन क्वेश्चंस को हम लोग आज की क्लास में देखेंगे। तो इन सभी क्वेश्चंस को आप लोग एंड तक जरूर देखेगा और एक एक क्वेश्चन को समझकर आंसर करते रहिएगा। थोड़ी नेट प्रॉब्लम की वजह से क्लास लेट है तो इन क्वेश्चंस का आंसर करिए और इसी प्रकार से जुड़े रहिए। पचास अंक की पूरी सटीक तैयारी चल रही है। जो लोग आज पहली बार आ रहे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, देखिए जल्दी से। वर्तमान में भारत में कितने राज्यों में विधान परिषद कार्यरत है? तो दोस्तों यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया विधान परिषद कार्यरत है, तो वर्तमान की बात की जाएगी, यानी कि इस समय कुल आपके कितने राज्यों में विधान परिषद कार्यरत है। तो कुल राज्यों की संख्या है सात, इसमें से आपके छह राज्य हैं, एक केंद्र शासित प्रदेश है, इनको मिलाकर के संख्या हो जाती है सात। इसके साथ ही साथ आपको बता दें दोस्तों, तीन राज्य अभी भी ऐसे हैं जिनमें मंजूरी दे दी गई विधान परिषद की, लेकिन अभी कार्य प्रगति में, अभी वहां पर विधान परिषद नहीं बनाई गई है, लेकिन मंजूरी मिल चुकी है। उम्मीद है कि अगली बार वहां भी वो भी आपके संख्या के अंतर्गत जुड़ जाएंगे, लेकिन अभी आप लोगों को याद रखना सात राज्य ऐसे हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक में राज्य का प्रतिनिधित्व करने वाला जो नेता बनकर जाता है वो मुख्यमंत्री होता है। जो आपका सीएम होता है राज्य का, वो राज्य के प्रतिनिधि के रूप में राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक में सम्मिलित होता है। अगला आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, इन क्वेश्चंस को जरूर देखेगा, संविधान से आपके तीन चार क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन थर्ड नंबर क्वेश्चन है, राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो राज्य का प्रथम विधि अधिकारी की बात जब आएगी, विधि का मतलब कानून का अधिकारी जो होता है, जो सरकार की तरफ से कोर्ट में अपना पक्ष रखता है, उसे महाधिवक्ता का नाम दिया जाता है। ये आपका सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन। उसे क्या कहते हैं, महाधिवक्ता के रूप में जाना जाता है। जो लोग पिछली वैकेंसीज के बारे में जान चुके होंगे उनको पता होगा कि सरकार की तरफ से किसी भी प्रकार का कोई केस होता तो उसमें अपना पक्ष रखने के लिए महाधिवक्ता को भेजा जाता है। अगला आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें न्यायाधीशों की कुल संख्या आपसे पूछी गई और इसका आपका सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन इकतीस है कुल संख्या, जो कि आपके सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश हैं उनकी कुल संख्या आपकी इकतीस है, इकतीस है। अगला आपका फाइव नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं इनकी नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एकदम सिलेक्टेड क्वेश्चंस आपको लगातार देते चल रहे हैं, एक एक क्वेश्चन आप लोग जरूर याद करते रहिएगा। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। इसके अलावा सुबह की क्लास अगर आपने ना देखी तो लिंक नीचे दिया गया, उस क्लास को भी जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश कितनी उम्र तक अपने पद पर बना रह सकता है, यानी कि मैक्सिमम एज पूछी गई है, किस उम्र तक अपने पद पर कार्य कर सकता है। तो जो मैक्सिमम पैंसठ वर्ष होती है दोस्तों, डी नंबर ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की जो मैक्सिमम एज होती है वो पैंसठ वर्ष होती है। डी नंबर ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात जब की जाएगी, ये क्वेश्चन आपका यूपी टेट में पूछा जा चुका है, तो उनका नाम था एच जे कानिया, यानी कि हीरालाल जे कानिया के रूप में इनको जाना जाता है। और बी नंबर ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के प्रथम जो मुख्य न्यायाधीश थे उनका नाम हीरालाल जे कानिया था। बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। साथ ही साथ आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना कि वर्तमान समय में मुख्य न्यायाधीश कौन है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश वर्तमान समय में कौन है। अगला आपका एट्थ नंबर क्वेश्चन है, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है, यानी कि संविधान की व्याख्या करने का जो अंतिम अधिकार है, यानी कि संविधान को लेकर कोई भी बात अगर उठती है तो उस पर अंतिम अधिकार किसको प्राप्त है, तो ये आपका सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है। सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट को यह अधिकार प्राप्त है, वो संविधान से संबंधित जो भी कानून बनेंगे या जो बदलाव किए जाएंगे उस पर अंतिम निर्णय लेगा। अगला आपका नाइन नंबर क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय की पहला, पहली महिला न्यायाधीश कौन थी, यानी कि यहाँ पर पूछा गया जो पहली महिला न्यायाधीश थी उनका क्या नाम है सर्वोच्च न्यायालय की सुप्रीम कोर्ट की, तो इनका नाम क्या था दोस्तों, B number option M Fathima Beevi जो थी ये आपकी पहली महिला न्यायाधीश के रूप में जानी जाती हैं। सर्वोच्च न्यायालय की सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश का नाम क्या है, आपका आंसर होगा एम फातिमा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, तो आपके सामने अगला टेन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से भारत के किस मुख्य न्यायाधीश ने सर्वोच्च राष्ट्रपति के रूप में काम। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि इनमें से भारत के कौन से मुख्य न्यायाधीश हैं जिन्होंने राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया है, तो ये आपका सही ऑप्शन ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। जस्टिस एम हिदायतुल्ला जो हैं इन्होंने राष्ट्रपति के पद पर भी कार्य किया है, राष्ट्रपति के रूप में कार्य, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में भी कार्य किया है। अगला आपका टेन क्वेश्चंस यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। कम से कम समय में ये क्वेश्चंस कवर करा रहे हैं, तो आप लोग अच्छे से इन क्वेश्चंस को देखिएगा, समझिएगा और कोई भी डाउट होने पर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो अगला इलेवन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी, भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम के अंतर्गत हुई थी, तो ये आपका डी नंबर ऑप्शन में दिया गया कि भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, इस अधिनियम के अंतर्गत भारत के जो सुप्रीम कोर्ट है।
की गई थी 1935 के एक्ट के अंतर्गत, भारत सरकार के 1935 के एक्ट के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है 12 नंबर क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसको प्राप्त है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 12 नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका कि इनमें से किसके पास ये शक्ति है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या को बढ़ाया जा सकता है या घटाया जा सकता है। चलिए बताइए जल्दी से। तो इसका आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों संसद। संसद के पास ये शक्ति प्राप्त है, संसद के पास ये अधिकार है कि न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि की जा सकती है, न्यायाधीशों की संख्या को बढ़ाया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग 13 नंबर क्वेश्चन पर, भारत में न्यायपालिका कैसी है? तो दोस्तों आपको पता होगा भारत की न्यायपालिका जो है, जो न्यायालय का पक्ष होता है वो बिल्कुल स्वतंत्र होता है, उसका संसद से, कार्यपालिका से या फिर व्यवस्थापिका से किसी भी प्रकार का कोई संबंध नहीं होता है। न्यायपालिका बिल्कुल स्वतंत्र पक्ष होता है, एक अलग भाग होता है जो कि बिल्कुल स्वतंत्र होता है। यहाँ पर आपका बी नंबर, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ा सा करेक्शन करना है, पहले इसकी संख्या 24 थी लेकिन अब एक वृद्धि और हो गई है, यानी कि अब इसकी संख्या कितनी हो गई है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा 25। और जो सबसे नवीनतम उच्च न्यायालय आपका बनाया गया है वो आपका आंध्र प्रदेश में बनाया गया। तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर क्या करना, 25 करना है। भारत में कुल उच्च न्यायालयों की संख्या कितनी हो गई है? तो ये आपकी 25 कुल संख्या है भारत में उच्च न्यायालयों की। अगला आपका 15 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति का अधिकार किसको प्राप्त होता है आपको बताना है। और यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन। देखिए जल्दी से, बहुत अच्छा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, 15 नंबर क्वेश्चन का आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए दोस्तों तो आगे बढ़ते हैं हम लोग 16 नंबर क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ला रहे हैं। इसके पहले आपको बता दें दोस्तों, लगातार आपको सुपरटेट प्राइमरी जूनियर की क्लासेस लेकर आते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं। इन सभी क्लासेस को अधिक से अधिक संख्या में देखकर शेयर करिएगा। साथ ही साथ पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर आपको सभी क्लासेज एक ही स्थान पर मिल जाएंगी, उन क्लासेस को भी आप लोग जरूर देखते रहिएगा। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु तक अपने पद पर रह सकते हैं? अभी हमने आपको बताया था सर्वोच्च न्यायालय में, तो सर्वोच्च न्यायालय में संख्या है पैंसठ वर्ष और यहाँ पर ये आपकी आंसर हो जाएगा बासठ वर्ष। तो आपका सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों सी नंबर ऑप्शन, बासठ वर्ष बिल्कुल सही उम्र है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए जल्दी से क्या दिया गया, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो दोस्तों उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जब अपना त्यागपत्र देते हैं, रिजाइन देते हैं, तो वो अपना रिजाइन किसको देते हैं? तो इसका आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रपति को उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अपना त्यागपत्र देते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने 18 नंबर क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन थी?
उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय की बात यहाँ पर नहीं हो रही, बात हम लोग कर रहे हैं उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की। तो आपका सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनका नाम है दोस्तों लीला सेठ। लीला सेठ उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करने वाली पहली महिला थी। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से किस उच्च न्यायालय की अधिकारिता सर्वाधिक क्षेत्रों पर है, यानी कि इनमें से कौन सा उच्च न्यायालय जिसकी अधिकारिता सबसे अधिक क्षेत्रों में है। यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, गुवाहाटी की जो हाईकोर्ट है, उच्च न्यायालय, इसकी अधिकारिता काफ़ी क्षेत्र में फैली हुई है, तो ये आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए जल्दी से। भारत के संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाएं दी गई हैं? तो भारत के संविधान के अंतर्गत जो मुख्य रूप से आपातकालीन व्यवस्थाएं दी गई वो तीन रूप से दी गई, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और आज की क्लास के ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होते हैं दोस्तों। कम से कम समय में सभी क्वेश्चंस कवर किए गए। जैसे ही नेट प्रॉब्लम रिजॉल्व होती फिर से आपकी लाइव क्लास कंटिन्यू करेंगे। आप लोग तब तक क्लासेस को देखते रहिए, अधिक से अधिक शेयर करते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।